नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MP exam news में। इस वीडियो में हम 15 November 2021 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको मध्यप्रदेश करेंट अफेयर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसमें अभी तक की जितनी भी पीडीएफ है वो सभी आपको मिल जाएंगी और कल की जो रिवीजन वीडियो थी उनका पीडीएफ भी इसमें अपलोड कर दिया गया है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए जान लेते हैं हमारे कल के प्रश्न का उत्तर। हमारा प्रश्न था, निम्न में से किस स्थान पर एयरपोर्ट नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सागर में। मध्य प्रदेश के सागर में एयरपोर्ट नहीं है। और मध्य प्रदेश में कितने एयरपोर्ट है? तो मध्य प्रदेश में 5 एयरपोर्ट हैं और यह भोपाल, इंदौर, खजुराहो, जबलपुर और ग्वालियर में स्थित है। और जो भोपाल एयरपोर्ट है इसका नाम राजा भोज एयरपोर्ट है, इसे राजा भोज एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है। वो जो राजा भोज एयरपोर्ट है यह देश का पहला ईट राइट कैंपस बना है, यानी कि भारत में जितने भी हवाई अड्डे हैं उनमें राजा भोज हवाई अड्डे को देश का पहला ईट राइट कैंपस चुना गया है। चलिए शुरू करते हैं आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। हमारा पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में जनजाति गौरव दिवस का आयोजन कब किया जा रहा है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है 15 नवंबर को, यानी कि आज ही मध्य प्रदेश में जनजाति गौरव दिवस मनाया जा रहा है। मध्य प्रदेश में भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस मनाया जा रहा है और इसका आयोजन भोपाल के जमूरी मैदान में जनजातीय गौरव महासम्मेलन का आयोजन होगा। और बिरसा मुंडा का जन्म 15 नवंबर 1875 को हुआ था तथा इनकी मृत्यु 9 जून 1900 को हो गई थी। 25 वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई थी। आप देख सकते हैं इस पर ट्वीट भी है कि 15 नवंबर 2021 को भोपाल के जमूरी मैदान में जनजातीय गौरव महासम्मेलन का आयोजन होगा और प्रदेश में मनाया जाएगा जनजातीय गौरव दिवस। हमारा अगला प्रश्न है, देश के पहले world class railway station Habibganj railway station का लोकार्पण कौन करेंगे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को हबीबगंज रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करेंगे। और हबीबगंज रेलवे स्टेशन देश का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसे पीपीपी के मोड पर डेवलप किया गया है। अब आप कहेंगे पीपीपी क्या है? तो इसका मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, और इसे बंसल ग्रुप ने तैयार किया है। यह कहाँ है? तो यह राजधानी भोपाल में स्थित है और यह भारत का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसे एयरपोर्ट की तर्ज पर तैयार किया गया है।
आप देख सकते हैं इस पर आर्टिकल भी है कि देश के पहले पीपीपी रेलवे स्टेशन का पीएम 15 को करेंगे लोकार्पण, और यह है हबीबगंज रेलवे स्टेशन। मध्य प्रदेश के परिवहन मंत्री हैं श्री गोविंद सिंह राजपूत। हमारा अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस के अवसर पर किस योजना का शुभारंभ होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना। मध्य प्रदेश में 15 नवंबर को मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना की शुरुआत होगी और इस योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के युवा अगर खुद का प्लांट लगाना चाहते हैं तो सरकार से उन्हें लोन दिया जाएगा, सरकार उन्हें लोन दिलवाएगी। ये आप देख सकते हैं इस पर ट्वीट है कि भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस मनेगा और मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना सहित अन्य योजनाओं का भी शुभारंभ होगा। और जितनी भी योजनाओं का शुभारंभ होगा मैं उन पर अलग से सेपरेट वीडियो ले आऊंगा। अगला प्रश्न है, भगवान बिरसा मुंडा के जीवन और संघर्ष पर आधारित फिल्म उलगुलान एक क्रांति के डिजिटल संस्करण का विमोचन किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने। 13 नवंबर को मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने भगवान बिरसा मुंडा के जीवन और संघर्षों पर आधारित फिल्म उलगुलान एक क्रांति के डिजिटल संस्करण का विमोचन किया है। यानी कि ये कोई पुस्तक नहीं है, ये एक मूवी है। और मध्य प्रदेश की जनजातीय कार्य एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग मंत्री कौन है? यह है सुश्री मीना सिंह। आप देख सकते हैं इस पर पोस्टर जारी किया गया था जनसंपर्क विभाग द्वारा कि भगवान बिरसा मुंडा के जीवन संघर्षों पर आधारित उलगुलान एक क्रांति का मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने लोकार्पण किया 13 नवंबर को। अगला प्रश्न है, गोवर्धन परियोजना के अंतर्गत पहले चरण में मध्य प्रदेश में कितने बायोगैस संयंत्र स्थापित किए जा रहे हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, 7। गोवर्धन परियोजना के अंतर्गत पहले चरण में मध्य प्रदेश में 7 बायोगैस संयंत्र स्थापित किए जा रहे हैं और दूसरे चरण में 172 बायोगैस संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। और वर्ष 2021-22 में मध्य प्रदेश के 519 ग्राम ओडीएफ प्लस घोषित हुए हैं। ये ओडीएफ प्लस का मतलब होता है ओपन डिफेक्शन फ्री, यानी कि खुले में शौच मुक्त। तो मध्य प्रदेश के 519 गांव खुले में शौच मुक्त हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि गोवर्धन परियोजना के अंतर्गत 7 बायोगैस संयंत्र स्थापित हैं और द्वितीय चरण में 172 गैस संयंत्र स्थापित किए जाएंगे और 519 ग्राम हुए हैं ओडीएफ प्लस घोषित। अब हम करेंगे मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स के कल के प्रश्नों का रिवीजन।
हमारा प्लस पहला प्रश्न है, न्यूजीलैंड और भारत के बीच होने वाली तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए मध्य प्रदेश के किन खिलाड़ी का चयन किया गया है? तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त दोनों, आवेश खान और वेंकट अय्यर, दोनों को ही चुना गया है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में कामधेनु पीठ की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी सागर विश्वविद्यालय में। किस जिले के देव तालाब को नगर पंचायत और तहसील बनाया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है option number B, Rewa. Madhya Pradesh के किस विभाग ने रेबीज कंट्रोल ऐप विकसित किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग ने। अगला प्रश्न है, एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत सीहोर जिले के लिए किस उत्पाद को चुना गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, खिलौना। और आज 12 बजे एक जिला एक उत्पाद योजना पर एक सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें मध्य प्रदेश के किस जिले के कौन से उत्पाद के लिए चुना गया है, उसमें सारे जिलों को हम कवर करेंगे। और ये हमारा आज का प्रश्न है, इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल ओरछा प्रदेश के किस जिले में स्थित है? निवाड़ी में, टीकमगढ़ में, शिवपुरी में या मंडला में? इसका उत्तर आप कमेंट में जरूर दें। और ये था हमारा आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।